शिरी माताव वैशनु देवी जी जहांपर सालाना क्रोडो भक्त मातारानी जी के पवित्तर दर्शन के लिए दुनिया के कोने कोने से कट्रा पहुंचते हैं इसी बीच कट्रा में रुकने के लिए तो आपको भूत सारे होटल जाफिर गैस्ट हाउस मिल जाएंगे पर मातारानी के पवित्तर भवन पर होटल की कोई भी सुविधा उपलब्द नहीं हैं अगर आप मातारानी जी के पवित्तर भवन पर रुकना चाहते हैं तो आपको भवन पर रुकने के लिए श्राइन बोर्ड के दवारा निर्मित रूम्ज या फिर दोर्मेट्री की सुविधा मिल जाएगी पर इसके लिए भी आपको दो से तीन महीने पहले अडवांस में ओनलाइन बुकिंग करवानी पड़ती है रुम्ज आपको गोरी भवन और वेश्नवी भवन पर मिल जाएंगे और अगर आप VIP हैं तो आपको रुम्ज की सुविधा नियू काली का भवन या फिर शिरिदर भवन में मिल जाएगी डुर्मेट्री की सुविधा आपको मनुकामना भवन में मिलेगी यूँ तो रुकने के लिए भवन पर पहले ज्यादा सुविदा नहीं हुआ करती थी इसलिए श्राइन बोर्ड ने एक नए भवन का निर्मान करवाया है जो सिरफ स्तारा महीनों में शर्धालों के लिए बनवा दिया गया और इसे नाम दिया गया दुर्गा भवन जी हां आपने बिल्कुल सही सुना दुर्गा भवन में आपको रूम से लेकर दौर्मेटरी मिल जाएंगे पर दुर्गा भवन की खास्यत ये है कि इसमें आपको फ्री दौर्मेटरी भी मिल जाते हैं दुर्गा भवन में एक बार में कुल 25 से 3000 शर्धालू रुक सकते हैं दुर्गा भवन कुल 5 मंजीला है जिसे माइनस डायरेक्शन में बनवाया गया है जहां पर 4th floor और 3rd floor पर आपको फ्री धरमशाला या फ्री डॉरमेट्री की सुविधा मिलेगी यहां पर आप ब्लैंकेट लेकर इन फ्री डॉरमेट्री में अराम कर सकते हैं साथ में ही आपको चार्जिंग पोर्ट्स एवं फ्री लोकर की सुविधा मिल जाती है 4th floor पर आपको ब्लैंकेट स्टोर भी मिलेगा जहां पर आप 100 रुपे हर ब्लैंकेट की सिक्योर्टी देकर ब्लैंकेट ले सकते हैं और जब आप ब्लैंकेट वापिस देंगे तो आपको आपकी 100% सिक्योर्टी वापिस कर दी जाती है फ्री डोर्मेट्री के साथ-साथ आपको हर फ्लोर पर नहाने की सुविदा और शोचाले की सुविदा भी फ्री में मिलती है और सबसे बड़िया जो बात है वो देख सकते हैं यहाँ पे आपको टीजर लगे हुए मिलेंगे और अगर आप अंदर जाते हो नहाने के लिए तो यहाँ पे ओपन शावर दिये गए हैं शरधालो के लिए और एंड डैट इस और फ्री ओफोस्ट निशूल के एकदम घीजर की सुविदा आपको मिल रही है वो भी फ्री में और गरम पानी भी आता है यह देखे टैप्स बन लेगी और नहाने के लिए यहाँ पर शरधालों के लिए स्पैशली गीजर लगवाए गए हैं अब बढ़ते हैं हम सेकंड फ्लोर पर जहां पर आपको पेड डोर्मेट्री और कमरों की सुविदा मिलती है अगर कमरों की बात करें तो दुरगा भवन में आपको 3400 से 3500 साथ ही साथ बुकिंग वालों के लिए यहाँ पर अलग से त्रिप्ती भोजनाले की एक छोटी ब्रांच खोली गई है अगर आप रूम या डोर्मेट्री की बुकिंग लेते हैं तो आप इस भोजनाले में बुफे का अनंद भी उठा सकते हैं जिसके लिए आपको 175 रुप खाने की आइटम्स चेंज की जाती है कभी मटर पनीर तो कभी शाही पनीर और साथ में एक से दो और सबजियां और चावल प्लस चपाती और अचार प्लस पापड का लुट्फ आप उठा सकते हैं हाला कि इस चीज का आप विशेश ध्यान रखे कि में त्रिप्ती भोजना हाले में आपको बूफे की सुविधा नहीं मिलेगी तो जी सेकंड और फर्स्ट फ्लोर पर आपको रूम्स एवं पे डोर मैटरी की सुविधा मिलती है दोस्तों भवन के अंदर लिफ्ट भी लगवाई गई है ताकि वरिद्ध यात्री या फिर विकलांग यात्री इस लि खुर्ड बुकिंग करवा सकते हैं या नहीं तो जी अभी तक श्राइन बोर्ड के द्वारा दुरुगा भवन की बुकिंग के लिए कोई भी मानने अपडेट नहीं मिला है हाला कि अब दुरुगा भवन के रिस्यप्शन पर जा कर डारेक्ट बुकिंग मांग सकते हैं काफी शर्धालू पहले से ही कतार बनाकर खड़े रहते हैं तो जी फ्री डॉर्मेटरी में रहने के लिए सबसे पहले आएं और सबसे पहले पाएं वाला सिस्टम है अगर आप पहले आते हैं तो आपको आराम से जगा मिल जाएगी अगर आप लेट आते हैं तो आपको जगा धूंडना थोड़ा मुश्किल हो सकता है और जी ब्लैंकेट स्टोर से ब्लैंकेट्स लेने के लिए आपको जल्दी से जल्दी कतार में लगना पड़ेगा क्योंकि लाइन्स कई बार इतनी लंबी हो जाती है कि फिर कई शर्दालों को ब्लैंकेट्स नहीं मिल पाते दो क्योंकि वहाँ पर अगर आप किसी शौप से ताला लेते हैं तो आपको 100-500 रुपे का एक नॉर्मल ताला मिलेगा साथ ही साथ हर फ्लोर पर ठंडे पानी के वाटर कूलर की भी सुविदा मिल जाएगी जिससे आप पानी पी सकते हैं धरमशाला को सुबह 10 बजे बंद कर द यह सुविदा है शर्धालों को रहने की यहां बलैंकिट्स अपने पडिशाकर यहां पर सूउख सकते हैं चार्जिंग पूब्र दाली का मिलीहाई है शर्धालों को देख रह पर आप अपना ताला लेका आती है तो यहां पर यहां अपना सवान लूक गर सकते हैं और हर एक लाइन में समय लो हर एक रो में तक्रीबन दस बंदे तो इसली आ ही जाते हैं और ऐसे नीचे देखिए यह फॉर्थ फ्लोर और यह थर्ड फ्लोर जिस पर अभी मैं खड़ा हूं और इसके नीचे जब आप देखते हैं तो आपको यहां पर रूम बने दिखेंगे जिस बता देना चाहता हूं यहां पर स्टे करना बिल्कुल फ्री है बिल्कुल निशुल्क है बहुत ही बहतरी सुविधा लॉंच की गई है शर्धालों के लिए एक पैसा भी नहीं लगता है बस आपको ब्लैंकेट्स की सेक्योर्टी सब्मिट करवानी पड़ेगी और आफ्ट में चलता है जी सिटिंग अरेंजमेंट बहुत ही प्यारा बनाया गया है श्राइन बोर्ट के द्वारा और देख सकते हैं आप आइटम अपने अपने अकोडिंग उठा सकते हैं यहां से इबनिंग में शुरू हो जाएगा देख पा रहे होंगे काफी लक्शूरियस बनाय के द्वारा और जी आपको दुर्गाभवन के साथ ही मिलेगा त्रिप्ति भोज नाले जो की बहुत ही बढ़िया भोज नाले बनाया गया है शर्दालों के लिए शामने काउट रहे जाते आप और कर सकते हैं अभी तक के लिए तो राजमा राइस राइस कड़ी दाल राइस और राइस सांबर और आपको बेवरेज में टी प्लेंड कोफी मिल्क और मिलेगा अभी के लिए स्लेक्टिट इस मैन्यू है यहां का ओनलाइन जिसे आप यूज कर सकते हैं यूप याइड़ी अपनी यूज करके और कर सकते हैं और यह देखिए जी यह त्रिप्ति भोज नाले के अंदर का व्यूव जो की बहुती ख्यूप्सूरत बनाया गया है त्रिप्ति भोज नाले हैं तो जी दोस्तों ये थी आज की वीडियो दुर्गा भवन के बारे में आजा करता हूं कि आपको इस वीडियो से कुछ अच् मेरी अप्डेट यही है कि दुर्गा भवन ऑपन कर दिया गया है एनोग्रेट हो गया है उद्धार्टन हो गया है उसका और साथ ही जात्रिप्ति भोजना लेका भी उद्धान हो गया है एंड अधर मेजर अपडेट इस कि जो पार्वती भवना उसे डिस्मेंटल कर दिये गया अब उसमें आपको डोर मैट्रिया रूम्स की सुविधा नहीं मिल पाएगी आशागर तो आप सबको वीडियो बहुत अच्छी लगे हो कि वीडियो अच्छी लेगे हो तो लाइक जाए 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 सब्सक्राइब कोमेंट सेक्षें में लिखे जाए माता वैश्व देवीजी की जाए मिलते आप से बहुत ही जल दिये को और नहीं वीडियो में तब तके लिए जाए माता दी बाए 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 इस